नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है दूरदर्शन के कार्यक्रम Khel Jagat में। दोस्तों, अगर खुद पे यकीन हो तो कोई ना कोई रास्ता अवश्य निकल जाता है, हवा की ओट में भी चिराग जरूर जल जाता है। जी हाँ दर्शकों, आज जो हमारे चर्चा का विषय रहेगा वो है खेल अनेक खिलाड़ी एक। जी हाँ, आज के जो हमारे खास मेहमान रहने वाले हैं उन्होंने केवल एक नहीं तीन तीन खेलों में अपने कामयाबी का लोहा, अ, लोहा मनवाया है। आप सभी का ज़्यादा वक्त ना लेते हुए मैं आज के मेहमान से मिलाना चाहूँगा जो हैं पलक गौरी जी। जी, अ, पलक जी शिमला के रहने वाली हैं। इन्होंने ताइक्वांडो, जूडो, पेंचिक स्लाट में राष्ट्रीय तक, अ, राष्ट्रीय स्तर तक खेल चुकी है। पलक जी, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं हमारे आज के कार्यक्रम में। पलक जी, मैं सबसे पहले चाहूँगा कि आप हमारे दर्शकों को इन तीन खेलों के बारे में बताएं, आखिर ये किस तरह से खेले जाते हैं।
जैसे कि ये तीनों गेम अलग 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 इसके रूल्स होते हैं। तो इसमें ये एक मिक्स मार्शल आर्ट्स गेम है। इसमें मैं एक प्रोफेशनल ताइक्वांडो प्लेयर हूँ और इसके साथ ही साथ मैंने पेंचिक सिलाट और जूडो भी खेला हुआ है। इसके अलग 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 रूल्स होते हैं हर गेम के।
जी।
ताइक्वांडो के अलग रूल्स हैं इसमें, ठीक है, ये अलग तरीके से खेली जाती है और जूडो के अपना अपना अपने रूल्स होते हैं, इसको अलग अलग टाइप से खेला जाता है।
जी। अगर हम बात करें इन तीनों गेम्स के तो इनके जो नियम किस तरह से रहते हैं?
जैसे कि मैंने बताया आपको कि इसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के टाइप्स में ये खेला जाता है।
जी जी।
तो जैसे कि ताइक्वांडो है, ताइक्वांडो के अलग रूल अलग रूल होते हैं इसमें। तो जैसे कि ताइक्वांडो में हमें पूर प्रॉपर हमें किट प्रोवाइड कराई जाती है, उसमें हमें head guard, chest guard, shin guard, arm guard provide करवाया जाता है। जब हम मैच खेलते हैं तो हमें ताकि हमारी सेफ्टी भी रहे और ताकि हम अपने मैचेस भी खेल सकें।
जी।
और इसमें अलग अलग टाइप के पॉइंट्स होते हैं। हेड गार्ड पे हमारे थ्री पॉइंट्स होते हैं जब हम हेड हेड पे किक मारते हैं।
ये ताइक्वांडो के रूल्स है?
हाँ जी, ये ताइक्वांडो के रूल्स हैं।
जी।
तो जैसे कि मैंने बताया कि इसमें हेड गार्ड पे अलग स्कोर आता है, चेस्ट गार्ड पे हमारा अलग स्कोर आता है।
जी।
हाँ जी। और जैसे हाँ जी, जूडो में आप आप सभी को जैसे पता है जूडो में हमारी ग्रिप और थ्रो की गेम होती है।
और जूडो के क्या नियम रहते हैं? जी।
तो इसमें ज़्यादा ग्रिप और थ्रो की गेम होती है, तो इसमें डिफरेंट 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 टाइप्स में थ्रो लगाई जाती है और उसके डिफरेंट डिफरेंट रूल्स होते हैं।
जी जी।
हाँ जी।
और जो ये पेंचिक सलाट है इसके?
हाँ जी, अ, ये गेम आजकल ज़्यादा खेली नहीं जाती है, लेकिन इंडिया में ये अभी न्यू न्यू आई है गेम और ये काफ़ी अच्छी है।
ओके।
इसमें फ्री स्टाइल है, इसमें काफ़ी ज़्यादा मिक्स मार्शल आर्ट्स है, इसमें किक्स भी है, बॉक्स किक्स भी है, पंचेस भी हैं, इवन इसमें अब न्यू रूल्स आए हैं, इसमें थ्रो भी है।
जी। जी।
तो हाँ जी, इसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी मेरे को इसमें जैसे कि जैसे मैं प्रोफेशनली टाइकोंडो खेलती हूँ तो
तो कहीं ना कहीं ये तीनों गेम के आपस में मिलती जुलती है?
हाँ जी, ये काफ़ी मिलती जुलती है। जैसे कि टाइकोंडो टाइकोंडो में मिक्स इसमें पंचेस होते हैं और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स में किक्स होती हैं।
जी जी।
और वैसे ही पेंचक स्लाट में पेंचक स्लाट भी इसी इसी के मिलती जुलती है, लेकिन इसके डिफरेंट डिफरेंट रूल्स हैं। पेंचक स्लाट में हमारे इसमें किक भी आ जाती है, इवन हमारी थ्रो भी आ जाती है।
जी।
और जूडो जूडो में हम किक्स नहीं करते हैं, लेकिन इसमें थ्रो आ जाती है। तो फिर ये पेंचक स्लाट और जूडो ये मिलती जुलती थोड़ी गेम है, और टाइकोंडो और पेंचक स्लाट ये थोड़ी मिलती जुलती गेम्स हैं।
जैसे इन तीनों जो गेम्स में इसमें वेट कैटेगरी के हिसाब से खेले, तो आप किस वेट कैटेगरी में खेलते हैं?
हाँ जी। मैं एक्चुअली मैं अभी फ़िलहाल मैं हैवी वेट में खेल रही हूँ।
जी।
वैसे मेरे को कभी कभी हमारे कोच बोल देते हैं कि इस वेट में खेलना है, तो मेरे को कभी वेट पुट ऑन करना पड़ता है, कभी मेरे को वेट घटाना पड़ता है। हाँ जी, तो ये जो तीनों गेम ही है ये अलग अलग वेट कैटेगरीज में खेली जाती है।
जी जी।
हाँ जी।
अगर हम बात करें इन तीनों गेम्स की, इन तीनों गेम्स में देखा जाए तो मेल डोमिनेंस काफ़ी ज़्यादा रहता है, पर आपका रुझान इन तीनों गेम्स की तरफ कैसे रहा?
हाँ जी।
मेरे जो मन में जो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा सवाल आ रहा है।
तो इसकी काफ़ी मेरी अ, लंबी स्टोरी रह चुकी है।
जी।
तो जैसे कि मैं अ, छोटी होती थी तो मेरे पापा मेरे को सबसे पहले मेरे को क्रिकेट में उन्होंने अ, बोला कि हाँ जी, मैंने क्रिकेट भी खेला है।
तो आपने क्रिकेट भी खेला है? जी।
तो पापा पहले मेरे क्रिकेट खेलते थे, तो पापा का थोड़ा बीच में इंजरीज़ की वजह से पापा खेल नहीं पाए, तो पापा ने मेरे को बोला कि क्रिकेट खेलो।
जी। ओके।
तो उसमें क्या होता था कि अ, मैं अकेली लड़की होती थी वहाँ पर, मेरे को थोड़ा अनकंफर्टेबल लगता था कि सब लड़के हैं और इवन थोड़ा पार्शियलिटी कर देते हैं कि लड़की है तो नहीं कर पाएगी।
जी। जी जी।
फिर तो मैं छोटी होती थी तो इतना वो नहीं होता था, लेकिन जैसे ही मैं आगे आगे बढ़ी फिर मैंने देखा कि मार्शल आर्ट्स भी होता है। मार्शल आर्ट्स ये एक सेल्फ डिफेंस भी होता है इसमें।
जी जी।
तो एक लड़की के लिए सेल्फ डिफेंस सेल्फ डिफेंस सीखना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो वैसे ही जैसे मैंने आपको बताया कि ये मिक्स मार्शल आर्ट्स है, तो फिर मैंने तभी प्रोफेशनली मैंने टाइकोंडो को पहले चूज़ करा।
जी।
मैं पहले जब स्कूल में थी तो मैंने पहले टाइकोंडो गेम ली है।
किस एज में वैसे आपने जो खेलना की शुरुआत किस एज में की आपने?
जब मैं 11 साल की थी तब मैंने ये अ, गेम को शुरू करा था, टाइकोंडो।
काफ़ी छोटी उम्र थी उससे आपने खेलना शुरू किया था।
हाँ जी। हाँ जी, उससे पहले भी मैंने काफ़ी मेरे को स्पोर्ट्स में शुरू से ही इंटरेस्ट रहा है। तो मैंने फुटबॉल भी खेला है, मैंने उसमें काफ़ी नेशनल कैंप्स भी लगाए हैं। लेकिन जब जैसे मैं आगे बढ़ी तो हमारा ये था ना कि अ, मैं दिखाना चाहती थी कि हाँ, लड़कियाँ लड़कों से कम नहीं हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सही कहा आपने।
हाँ जी, तो मैंने फिर इस वजह से ही मैंने ताइक्वांडो चूज़ करा कि नहीं इंडिविजुअल को चूज़ करा और ऊपर से मेरे को काफ़ी होता था कि मैं लड़कों के साथ कम्पीट करूँ, जो लड़के कर सकते हैं, वो एक लड़की भी कर सकती है।
इंडिविजुअल गेम को चूज़ किया। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ जी।
तो कहीं ना कहीं आपकी जो फादर है उन्होंने मोटिवेट किया।
मोटिवेट मेरे को हाँ जी, मेरा फादर का और इवन मेरी मम्मा का भी काफ़ी रोल रहा है मेरे को स्पोर्ट्स में उन्होंने काफ़ी प्रोत्साहित करा है मेरे को आगे।
हाँ, मैं यही जानना चाहूँगा कि फैमिली का सपोर्ट किस तरह, क्योंकि एक स्पोर्ट्समैन के लिए फैमिली का सपोर्ट रहना बहुत ज़रूरी रहता है, तो आपको फैमिली का सपोर्ट किस तरह से रहता है?
मेरे को फैमिली का सपोर्ट पूरे तरीके से रहता है। इवन जब मैं मैचेस के लिए जाती हूँ तो मैं काफ़ी होता है हर प्लेयर के अंदर घबराहट होती है कि कैसा रहेगा मैच, क्या होगा, कैसे नहीं होगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
मेरे पापा मेरे को हमेशा मोटिवेट करते थे, बोलते हार जीत से कोई मतलब नहीं है, बस अपना बेस्ट परफॉर्म करना है।
बिल्कुल। जी।
हाँ जी, ताकि उसको एक टाइप से अगर हमारा जो ओपोनेंट है, अगर आप जीत गए, अगर मैं जीत गई तो उसको भी तो बुरा लगेगा ना।
जी जी। बिल्कुल।
तो फिर बस पापा मेरे को हमेशा बोलते रहते थे बस अपना खेल का एक पार्ट होता है, बस हमें अपना बेस्ट परफॉर्म करना पड़ता है और एक टाइप से इसको प्रोफेशनल जैसे इसके रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं ताकि दूसरे ओपोनेंट को इंजरी भी ना हो और ताकि वो सेफ भी रहे और हमारी गेम भी कंटिन्यू रहे।
हार जीत खेल का एक पार्ट होता है। बिल्कुल। हम्म। हाँ, क्योंकि काफ़ी डेंजर तरह की ये गेम है ये, क्योंकि इसमें काफ़ी इंजरीज भी होती है और काफ़ी सीरियस इंजरीज भी हमें देखने के लिए मिलती है।
हाँ जी। हाँ जी, तो फिर तभी हमें अ, हमारे जो कोचेज़ होते हैं वो हमें उसी तरीके से सिखाते हैं कि इसमें अगर ऐसा अगर हमें ऐसा किक करना है तो हमें कहाँ डिफेंस करना है और हमें कहाँ अटैक करना है। हाँ जी।
जी। अ, जैसे कि आप आप मैं सबसे और ये जानना चाहूँगा कि आपके परिवार में कौन-कौन सदस्य हैं?
हाँ जी, तो अ, मैं सबसे अ, बड़ी हूँ अपने परिवार में और मेरी एक छोटी सिस्टर है, बाकी मेरे मम्मा, पापा और मेरे ग्रैंड पेरेंट्स हैं।
और आपकी छोटी बहन भी क्या है इस स्पोर्ट में खेलती है?
अ, हाँ जी, उसको इतना इंटरेस्ट नहीं है स्पोर्ट्स में, वो थोड़ा स्टडीज़ में अ, ज़्यादा है और
पर मुझे लगता है शायद अगर आपको खेलता देखेगी तो कहीं ना कहीं उसका इंटरेस्ट भी आपकी तरह बन सकता है।
देखेगी हाँ हाँ जी, उसने अ, जब वो स्कूल में थी अभी भी वो उसका इंटरेस्ट होता है कि दीदी ऐसे किक करती है और ऐसे करती है तो फिर मैं भी खेलूँगी।
हम्म
तो इवन उसने इवन वो भी एक स्टेट प्लेयर रह चुकी है, उसने भी काफ़ी इंटर हाँ जी, ताइक्वांडो की।
हम्म। ताइक्वांडो की।
हाँ जी।
ओके ओके। तो अभी आप वर्तमान में क्या कर रहे हैं? आप क्या अभी पढ़ाई भी कंटिन्यू कर रहे हैं कि सिर्फ अभी आपका ध्यान स्पोर्ट्स की ही तरफ है?
हाँ जी, मैं अ, अपनी स्टडीज़ भी स्पोर्ट्स के साथ मैं अपनी स्टडीज़ भी कंटिन्यू कर रही हूँ क्योंकि आज के टाइम पर एजुकेशन भी मस्ट है स्टूडेंट्स के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो फिर मैं अपने स्पोर्ट्स के साथ साथ अपनी मैं बीए मैं अभी बीए फर्स्ट ईयर में हूँ और और मैं अपनी एसडी कॉलेज से कर रही हूँ जो कि चंडीगढ़ में है।
कहाँ से कर रहे हैं अभी आप भी अपनी?
अगर जैसे आपने बताया कि आप साथ में पढ़ाई भी कर रहे हैं, तो आप अपना टाइम किस तरह से मैनेज कर पाते हैं, स्पोर्ट्स को भी और स्टडीज़ को किस तरह से एक साथ लेकर चल रहे हैं?
अम, मैं मैं एक्चुअली स्पोर्ट्स में अ, मैं एक्चुअली साई साई की प्लेयर रह चुकी हूँ।
जी।
मैंने दो साल अपना अ, कारगिल में अपना स्पोर्ट्स स्पोर्ट्स को कंटिन्यू करा है, जो कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो कि कारगिल में है हमारा सेंटर, वो एक टाइकोंडो का सेंटर है।
जी जी।
तो उसमें वहाँ पर हमारा ऐसा होता है कि हमें हॉस्टल में रहना पड़ता है और साथ ही साथ हमें गेम्स खेलनी होती है वहाँ पर, और हमें साथ ही साथ हमें स्टडीज़ भी करनी होती है।
जी।
तो जिस टाइम पर हमारा प्रैक्टिस का टाइम होता है, हम अपना पूरा एफर्ट स्टडीज़ स्पोर्ट्स में लगाते हैं, गेम्स खेलते हैं, प्रैक्टिस करते हैं।
जी जी जी।
बट लेकिन जब हमारी जब स्टडीज़ की बात आए तो हम उसको कॉपरेट, हम एक टाइप से बैलेंस करके रखते हैं हर चीज़ को।
जी जी।
जब जैसे कि ज, मैं कारगिल में रहती हूँ तो फिर मेरे को एग्ज़ाम्स के लिए मेरे को चंडीगढ़ आना पड़ता है, तो फिर मैं जैसे ही हमें फ्री टाइम मिलता है हम स्टडीज़ भी करते हैं और साथ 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 मैनेज कर पाती हूँ।
जी। दोनों को आप एक साथ मैनेज कर पा रहे हैं।
हाँ जी।
जैसे आपने बताया कि आप अभी साइंस, आपने दो साल साइंस से ट्रेनिंग ली है, अगर किसी को साइंस में से ट्रेनिंग लेनी हो तो किस तरह से उसमें सिलेक्शन की जाती है?
इसका ये एक्चुअली एक गवर्नमेंट गवर्नमेंट का सेंटर है, तो इसमें different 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 states में इसके सेंटर होते हैं और डिफरेंट डिफरेंट गेम्स के सेंटर होते हैं, और इसमें हमारा पूरा प्रॉपर वे में सिलेक्शन होता है।
जी। जी।
इसमें हमारा फिज़िकल फिज़िकली और इवन मेडिकल भी होता है।
ओके, पहले आपका टेस्ट होता है।
टेस्ट होता है, एक प्रॉपर टेस्ट होता है, और हमारी फिर इसमें अचीवमेंट्स देखी जाती है कि हम आ, कितना हमने परफॉर्म करा है, हमने किस लेवल तक हमने खेला है।
जी। जी।
तो इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स में हमें बताया जाता है कि आ, कैसे खेलना है, कैसे सब कुछ है। तो फिर उस टाइप से उसी को देखकर बेस्ट प्लेयर्स को वो स्पेशल ट्रेनिंग देते हैं वहाँ पर।
अगर हम बात करें ताइक्वांडो और जूडो की और पेंचियाक स्लाट की, हिमाचल में हिमाचल में महिलाओं का कितना योगदान है इस खेल में?
अम, अभी हिमाचल में काफ़ी कम रह कम है यहाँ पर मार्शल आर्ट्स को लेके, टाइकोंडो जैसे टाइकोंडो में, मार्श जूडो में, पेंचक सिलाट में मैंने बहुत कम देखी है लड़कियाँ जो पार्टिसिपेशन बहुत कम है।
जी। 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 पार्टिसिपेशन थोड़ी कम है हिमाचल। जी।
हाँ जी, तो मैं कहना चाहूँगी कि हमारी जो यहाँ हमारी जो लड़कियाँ हैं, इवन हमारे सिर्फ हिमाचल की नहीं, हर कंट्री की, हर स्टेट की हमारी जो महिला है उनको इस चीज़ में काफ़ी योगदान देना चाहिए, पार्टिसिपेट करना चाहिए इस गेम में।
प्रदेश की की लड़कियां हैं, पार्टिसिपेट करते रहना चाहिए।
और जैसे कि ये सेल्फ डिफेंस के लिए भी काफ़ी वो है, तो फिर एक लड़की के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है कि उसको मार्शल आर्ट्स मार्शल आर्ट्स और सेल्फ डिफेंस के बारे में पता होना चाहिए, जो इसके बेसिक बेसिक स्टेप है।
जी जी। जी।
अगर हमें कहीं स्ट्रीट में अब एक किसी को डिफेंड करना हो, अगर कुछ भी प्रॉब्लम आ जाए तो लड़कियां खुद अपने आप को सपोर्ट कर सके, खुद उस चीज़ से लड़ सके कि हाँ नहीं कुछ आ, मैं खुद भी इस चीज़ से लड़ सकती हूँ।
जी जी। क्योंकि हमने आजकल देखा है जो आजकल के माहौल में लड़कियों के साथ साथ जो बहुत सारे अपराध देखने के लिए मिलते हैं, तो क्या इस खेल के माध्यम से लड़कियां सेल्फ डिफेंस सीख सकती हैं?
हाँ जी, जैसे कि आपको मैंने बताया था ये मिक, मिक, मिक्स मार्शल आर्ट्स है, तो ये एक मार्शल आर्ट्स का ही पार्ट है टाइकोंडो, और इवन जूडो भी और पेंचक सिलाट भी।
जी जी। जी।
तो फिर इस गेम से काफ़ी कुछ हम सीख सकते हैं। इसमें काफ़ी हमें प्रॉपर हमें डिफेंड करना सिखाते हैं और प्रॉपर इक्विपमेंट से होता है।
जी।
जैसे अगर हमें कोई नाइफ से अटैक करे तो इसमें हमें कैसे डिफेंड करना है और हमें कैसे अटैक करना है, इसमें हमें काफ़ी रूल्स भी सिखाते हैं कि ऐसा होता है इसमें।
जी। जी जी।
तो ये गेम अच्छी है महिला को।
कहीं ना कहीं महिलाओं के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो सकती है ताकि वो अपने आप को खुद अपने लेवल पर प्रोटेक्ट कर सके।
हाँ जी।
जी। अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगा क्योंकि ये जो गेम है इसमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ और स्टेमिना चाहिए होता है, तो इस गेम के लिए इस गेम के जो प्लेयर है उसकी किस तरह की डाइट रहनी चाहिए?
एक प्लेयर के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट एक डाइट ही होती है।
जी।
अगर डाइट है तो फाइट है।
जी जी।
तो फिर हमारे इसमें प्रॉपर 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 वे में डाइट हमारी प्लान करी जाती है अगर हम प्रोफेशनल प्रोफेशनल वे में गेम खेलते हैं।
जी।
तो इसमें अगर हम और इवन जैसे हमारे डिफरेंट डिफरेंट इसमें वेट कैटेगरीज होती हैं तो उसकी डिफरेंट वेज में हमारी डाइट भी होती है।
जी जी।
जैसे कि मैं हैवी वेट में खेलती हूँ तो मेरे को काफ़ी मात्रा में प्रोटीन भी चाहिए होता है और विटामिन्स भी चाहिए होते हैं।
जी। जी जी।
तो फिर इसमें एक डाइट भी काफ़ी बड़ा रोल प्ले करती है।
इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। तो आपकी डाइट किस तरह की रहती है?
जैसे मैं स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया में हूँ तो वहाँ पर हमें प्रॉपर एक डाइट प्लान दिया जाता है।
जी। जी जी।
हर एक प्लेयर के लिए प्रॉपर सिंगल सिंगल प्लेयर के लिए डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के डाइट होता है।
जी।
तो मेरा सुबह सुबह और शाम सुबह से लेकर शाम तक का प्रॉपर उसमें मेरा प्रोटीन होता है, उसमें न्यूट्रिशन होता है और इवन विटामिन्स और मिनरल्स सब कुछ होता है उसमें।
जी। जी। अब मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपका कोई अपकमिंग इवेंट है क्या फ्यूचर में, और अपकमिंग जो इवेंट है उसके लिए आपकी किस तरह की तैयारी है?
अ, मेरा अभी फ़िलहाल इसी लास्ट लास्ट वीक में मेरा स्टेट रहा था पेंचिक स्लाट में और हमारा अगले मंथ ही इसका नेशनल है और साथ ही साथ मेरे एग्ज़ाम्स भी चल रहे हैं।
जी। जी। जी जी। जी जी जी।
तो काफ़ी मेरे को थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है क्योंकि एग्ज़ाम्स भी हैं, फाइनल एग्ज़ाम्स हैं और मेरा नेशनल भी है क्योंकि एक प्लेयर के लिए एक प्रैक्टिस होना भी बहुत ज़रूरी होता है।
दोनों को साथ मैनेज कर पाना। जी जी।
तो मैं साथ साथ मेरा सुबह चार बजे से लेके शाम के नौ बजे तक मेरा पूरा रूटीन रहता है जिसमें मैं प्रैक्टिस भी करती हूँ, रेस्ट भी होता है और साथ में मैं स्टडी भी करती हूँ।
जी जी। जी। ताइक्वांडो, जूडो और पेंचिक स्लाट के अलावा आपको अन्य चीज़ें क्या क्या करना पसंद है?
मेरे को ट्रैवलिंग का बहुत शौक़ है।
जी।
अ, जैसे कि मैंने बताया मैं चंडी चंडीगढ़ में मेरी स्टडीज़ है स्टडीज़ होती हैं तो मेरी फैमिली भी चंडीगढ़ में रहती है।
जी जी। जी जी।
तो फिर मेरे को और अ, मेरे को कारगिल जाना होता है, वहाँ पर मेरा हॉस्टल है जहाँ पर मैं प्रैक्टिस करती हूँ।
जी जी। जी जी।
तो वहाँ पर काफ़ी मेरा लॉन्ग रूट होता है।
जी।
कभी मेरे को आधे रास्ते मेरे को ट्रेन से जाना पड़ता है, आधे रास्ते मेरे को अ, किसी ट्रांसपोर्टेशन से जाना होता है, जैसे कार या बाइक से जाना पड़ता है। तो अ, काफ़ी लंबी जर्नी रहती है उसमें। जैसे मेरे को बाइक राइड करने का बहुत शौक़ है तो मैं जैसे ही फ़्लाइट होती है मेरी लेह तक की, लेह से मैं ट्रैवल करती हूँ बाइक पर, वहाँ से मैं कारगिल बाइक पे ट्रैवल करती हूँ।
जी। जी।
साथ साथ मैं एक्सप्लोर करती हूँ, जैसे लद्दाख उसकी ब्यूटी को माना जाता है, बहुत ही सुंदर शहर है वो लद्दाख।
जी जी।
तो मैं वहाँ पर बाइक से ट्रैवल करती हूँ, साथ में मैं अलग अलग कल्चर्स को कल्चर्स को देखना चाहती हूँ, उनका ट्रेडिशन क्या होता है, वहाँ पे क्या क्या अच्छा है, क्या मतलब उसके पॉजिटिव करने का बहुत।
तो कहीं ना कहीं आपको ट्रैवलिंग का भी अच्छा अच्छा पसंद है।
हाँ जी।
जैसे आपने बताया कि आप कारगिल जाते रहते हैं अपनी ट्रेनिंग के लिए और कारगिल हमारे लिए, हमारे देश के लिए और हमारी इंडियन आर्मी के लिए एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जगह है। तो कहीं ना कहीं आपका मन होता है कि आप भी इंडियन आर्मी में जाएं और इंडियन आर्मी के लिए सर्व कर सकें।
हाँ जी, अ, जैसे हमारी सुबह वहाँ पर ट्रेनिंग शुरू हो जाती है सुबह पाँच बजे और कारगिल में माइनस थर्टी डिग्री टेम्परेचर रहता है विंटर्स में मोस्टली।
जी।
तो वहाँ पर लाइक हमारे जो फुट है, इवन हैंड्स हमारे पूरे फ्रीज़ हो जाते हैं, लेकिन हमारा एक टाइम ही रहता है, हमें पाँच बजे उठना है तो सिर्फ पाँच बजे हमारी प्रैक्टिस शुरू हो जाती है। तो हम जब रनिंग करने जाते हैं वहाँ पर तो हमारे एकदम हॉस्टल के नीचे ही हमारा वहाँ पर कैंप है आर्मी का, तो हम जैसे रनिंग करते थे तो वो भी हमारे साथ साथ रनिंग करते थे। तो उनको देखकर, उनकी यूनि उनकी यूनिफॉर्म देखकर मैं काफ़ी मेरे को अच्छा लगता था कि हाँ, ये हमारे देश के लिए सर्व करते हैं। तो मैं भी चाहती हूँ कि मैं भी अपने देश के लिए कुछ करूँ, एक महिला होकर ही मैं इंडियन आर्मी में भी जाना चाहती हूँ।
जी जी। जी। अगर हम बात करें आपके फ्यूचर गोल की या फ्यूचर ड्रीम की, तो क्या क्या आपके फ्यूचर ड्रीम है?
अम, एक प्लेयर के लिए सबसे अहमियत होता है कि वो अपने देश के लिए खेले, ओलंपिक्स में गोल्ड लाए।
जी।
मेरा भी वैसा ही है, लेकिन साथ ही साथ मेरे को साथ ही साथ मेरे को पुलिस में अ, पुलिस में अ, जाने का बहुत शौक़ है और अ, साथ में मेरे को मैंने आपको बताया जैसे मेरे को इंडियन आर्मी में भी जाना है।
जी।
तो मेरे काफ़ी वैसे गोल्स हैं कि मैं अ, ये भी करूँ। मेरे को काफ़ी इंटरेस्ट रहता है कि मैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स में अ, सब कुछ ट्राई करूँ कि हाँ मेरे को ये भी खेलना है, वो भी करना है। मेरे को बहुत इंटरेस्ट रहता है इस चीज़ में। वैसे ही मेरे को है कि मैंने पुलिस में भी जाना है, आर्मी में भी जाना है और इवन मैंने अपने देश के लिए भी करना है। बट मेन मोटिव मेरा यही है कि मैं अपने इंडिया को प्राउड लगाऊँ, प्राउड बनाऊँ कि हाँ मैं अपनी एक मैं इस देश की महिला हूँ और मैं इस देश के लिए कुछ करूँ।
जी। बिल्कुल सही कहा और मुझे लगता है हमारे देश को आप जैसी युवा और एक होनहार लड़की की आवश्यकता भी है। अब मैं ये आपसे जानना चाहूँगा कि आपकी ज़िंदगी में क्या कोई ऐसा पल आया था कि जब आपको लगा हो कि मुझे अब छोड़ देना चाहिए क्योंकि तीन तीन गेम्स एक साथ खेल रहे हैं, साथ में पढ़ाई भी हो, या कोई ऐसा कोई डिफ़िकल्ट फेज़ आपकी ज़िंदगी में आया हो?
तीन तीन गेम्स मैं खेलती हूँ, लेकिन मेरे प्रोफेशनल गेम टाइकोंडो है। जूडो और पेंचक सिलाट मैंने एक टाइप से अपना इंटरेस्ट से मैंने उसको लिया था। और जैसे मैं टाइकोंडो खेलती हूँ तो फिर मेरे को काफ़ी आते हैं कि जब एक प्लेयर हार जाता है तो उसको काफ़ी लगता है कि अ, उसमें क्या कमी रह गई थी या क्या प्रॉब्लम रह गई थी उसमें। तो फिर एक प्लेयर को काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है कि वो काफ़ी वो गौर करता है कि उसमें कहाँ गलती रह चुकी थी।
जी जी।
तो वो उस चीज़ को करता है कि नहीं मेरे यहाँ पर गलती हुई थी, मेरे को यहाँ पर अटैक लेना था, यहाँ पर डिफेंस करना था। तो एक प्लेयर उसी चीज़ को काफ़ी वो करता है।
हम्म।
बट लेकिन जब मेरी कारगिल की जो जर्नी थी वो काफ़ी ही स्ट्रगल रहा था वहाँ पर।
हाँ, बहुत ही वो डिफ़िकल्ट सा एरिया भी है।
हाँ जी, एक तो इसके टेम्परेचर में एक वो हाई एल्टीट्यूड पे वहाँ पर वो गेम खेली जाती है टाइकोंडो।
जी जी।
तो इसमें काफ़ी हमारा स्टेमिना लगता है, हमारी काफ़ी स्ट्रेंथ लगती है। तो हम तो अगर लाइक मैं वहाँ पर गई तो मेरे को थोड़ा प्रॉब्लम आया था। जब मैं वहाँ पर रनिंग करती थी तो मेरे को थोड़ा ऑक्सीजन ऑक्सीजन लेने में काफ़ी प्रॉब्लम आता था। अ, लेकिन मेरे को वहाँ पर जो मेरे कोच अली सर रह चुके हैं, तो उन्होंने मेरे को काफ़ी मोटिवेट करा कि कुछ नहीं होता।
जी जी।
काफ़ी इवन जो मेरे वहाँ पर फ्रेंड्स थे उन्होंने मेरे को काफ़ी मोटिवेट करा कि नहीं तू कर सकती है, तूने करना है। और काफ़ी ठंड होती थी वहाँ पर।
तो आपका कोचेज़ का भी काफ़ी सपोर्ट रहा है।
काफ़ी मेरा सपोर्ट रह चुका है, इवन वो मेरे आइडल रह चुके हैं। मेरे स्पोर्ट मेरे जो कोचेज़ हैं वही मेरे आइडियल हैं।
जी।
और अगर हम बात करें जो जो आपके फ्यूचर की, तो आप क्या तीनों गेम्स को एक साथ लेके चलना चाहेंगी या फिर आप फ्यूचर में किसी एक गेम पे फोकस करना चाहेंगी?
जैसे मैंने बताया मेरी प्रोफेशनल गेम टाइकोंडो है।
ताइक्वांडो है जी।
हाँ जी, तो मैं आगे टाइकोंडो ही साथ ही साथ अपना बढ़ाना चाहूँगी। इसी के साथ साथ मैं डिफरेंट गेम्स भी खेलना चाहूँगी, जैसे पेंचक सिलाट जूडो। इवन मेरे को किक बॉक्सिंग का भी बहुत शौक है, मैं किक बॉक्सिंग भी करना चाहती हूँ।
जी।
और मैंने अभी थोड़े दिन पहले ही पापा को बोला कि मैंने रेसलिंग करना है, तो पापा बोलते हैं कि अ, कोई बात नहीं, रेसलिंग भी कर, कुछ नहीं होता, तू लड़की है तो कुछ भी कर सकती है।
जी। तो कहीं ना कहीं आपको डिफरेंट डिफरेंट गेम्स ट्राई करने का बड़ा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट रहता है।
हाँ जी, काफ़ी मेरे को इंटरेस्ट है कि मैं डिफरेंट डिफरेंट गेम्स ट्राई करूँ, उसके रूल्स ट्राई करूँ और जो भी उसका उसका
जो डिफरेंट डिफरेंट गेम्स खेलने का आपका मन करता है। अगर आपको हमारी युवा पीढ़ी को, खास करके जो हमारी जो फीमेल्स महिला हैं, उन्हें कोई संदेश देना हो हमारी मंच के थ्रू, तो आप क्या हमारी महिलाओं को संदेश देना चाहेंगे?
हाँ जी। मैं यही कहना चाहूँगी कि अ, अ, एक मूवी भी आई थी जैसे दंगल, उसमें एक डायलॉग था कि अ, लड़कियाँ लड़कों से कम नहीं हैं।
जी।
तो इसी हिसाब से मैं लड़कियों को बोलना चाहूँगी कि लड़कियाँ सब कुछ कर सकती है, वो सिर्फ घर के काम और ये सब पेंटिंग, डांसिंग यही नहीं कर सकती, साथ ही साथ वो स्पोर्ट्स भी कर सकती है, स्पोर्ट्स भी खेल सकती है और वो अच्छा अचीव भी कर सकती है।
जी।
वो लड़कों को पूरा कम्पीट बराबर का सहा बराबर का कम्पीट कर सकती है, वो लड़कों को हरा भी सकती है और अ, वो सब कुछ कर सकती है, सेल्फ डिफेंस भी कर सकती है।
और सेल्फ डिफेंस भी कर सकती है इस गेम के थ्रू।
हाँ जी, इस गेम के थ्रू।
पलक जी, आज आपसे मिलकर बहुत अच्छा हमें लगा और हमें आज आपसे मिलकर बहुत कुछ सीखने के लिए मिला और मुझे लगता है हमारे दर्शकों ने आपसे एक मोटिवेशन ली होगी कि एक लड़की कितने सारी गेम्स खेल सकती हैं। तो दर्शकों, अब वक्त हो चुका है आपसे अलविदा लेने का। हम फिर मिलेंगे एक नए मेहमान के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय हिमाचल।